Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी TYBCom class semester 5 complete Cost Accounting के सीरीज एंड Cost Accounting में हमारा टॉपिक पहुंचा है भाई materialcost में fifomethod। लेक्चर नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पे 6। fifomethod का प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट किया गया सबसे पहला materialcost में, और आज देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 6। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, ये जो क्वेश्चन है भाई यहाँ पे सामने आप देखो फर्स्ट ईयर बैफ में पूछा था, 15 का ये क्वेश्चन है। मतलब क्वेश्चन कुछ पूछने का जो पैटर्न है कुछ इसी टाइप में रहेगा। बट ध्यान रखना, जैसा मैंने कंडीशन किया था, कोई भी बच्चे स्टार्टिंग के 3 से 4 वीडियो देख के पूरा डिसीजन नहीं लेगा, क्योंकि आगे आने वाले एग्जाम्पल्स में आई थिंक 1 या 2 क्लास के बाद आपके टाइप्स चालू हो जाएंगे। मतलब हर एक सम में एक एक टाइप मीन्स इन्वॉल्व रहेगा, इसी ध्यान रखना, स्किप नहीं करना है। जैसे कैरेज इनवर्ड का केस है, रिटर्न का केस है, डैमेज का केस है, इसी टाइप्स के केस आपको देखने मिलेंगे। क्योंकि इन केस अगर ऐसा कुछ केस आपका बन गया कि आपके एग्जाम में और किसी बच्चे ने नहीं प्रैक्टिस किया है तो भाई कंप्लीट मार्क्स आपका वहाँ पे गायब हो जाएगा। तो बेस्ट है, अभी इनफ टाइम है तो अभी से प्रैक्टिस कर लो भाई, प्रॉपर वे में नोट्स कर लो, तो एग्जाम टाइम में, एग्जाम में बैठने से पहले आपको एटलीस्ट एक आइडिया हो जाएगा कि भाई कौन कौन से types of sum fifomethod में है हमारे सिलेबस में। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन देखते हैं भाई, stock of material on 1/3/2013 was 1000 units at rupees 10 per units. इसका मतलब ये हमारा ओपनिंग स्टॉक है भाई। The following of purchase and sales अपने को देके रखा भाई, परचेज का डिटेल है, सेल्स का डिटेल है। लास्ट लाइन पढ़ो, क्या पूछ रहे हैं आपसे। You are required to prepare stock ledger accounts under FIFO method and अपना सेकंड है भाई वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड है। तो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं पहला fifomethod, fifomethod ही पढ़े तो fifomethod पे ध्यान रखना है। जब कभी भी परचेज एंड सेल्स का डिटेल कुछ इस पैटर्न में अपने को दिया है तो डेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। डेट के हिसाब से अपने को एंट्री करनी है। सबसे पहले ओपनिंग डेट पे कर दो भाई 1/3/13 का डेट, वन, वन थ्री, वन थ्री थर्टीन की पहले एंट्री अपनी होगी। क्लियर है, पहले एंट्री होगी और पहले एंट्री ओपनिंग बैलेंस, तो ये कहाँ चले जाएगा, सीधा बैलेंस में, क्योंकि हर एक बच्चा मुझे पता है भाई क्लास, अ, कंटिन्यू देख रहा है और कनेक्ट हो तो ये टेबल समझाने की किसी बच्चे को जरूरत नहीं है। और हर एक बच्चे को ये भी आइडिया सर कि ओपनिंग बैलेंस हमारा सीधा बैलेंस में जाता है। कितना यूनिट्स है, 1000 यूनिट्स, यूनिट है हमारा 1000, रेट दे के रखा है 10 का, मल्टीप्लाई कर दिया, आ गया 10,000।
किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक है? आई थिंक नहीं होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। पहले एंट्री कंप्लीट हो गई है फर्स्ट डेट वाली। एक एंट्री होने के बाद मैंने क्या बताया था, लाइन ड्रॉ कर दिया करो जिससे क्लियर हो जाए भाई ये एक एंट्री हमारी हो चुकी है यहाँ पे। सेकंड, अब डेट मैच करना, परचेज पहले है सेल पहले है। दो तारीख का परचेज है, पाँच तारीख का सेल है, बट उससे पहले दो परचेज है, दो और तीन सामने आपके दिख रहा है भाई, दो और तीन, दो परचेज हमें दिख रहा है यहाँ पे, तो दो का दो का परचेज मीन्स दो तीन। परचेज कितना है देखो इधर सामने टू थाउजेंड, रेट कितना दे के रखा भाई ग्यारह, मल्टीप्लाई कर दो, क्लियर है, कोई डाउट नहीं। बैलेंस रिकॉर्ड करते टाइम ध्यान रखना भाई, जो पहले से है वो पहले रिकॉर्ड होगा, उसको आपको पहले रिकॉर्ड करना है, और जो आपने न्यू परचेज किया फिर से वो रिकॉर्ड होगा उसके जस्ट नीचे। चलिए, किसी को यहाँ तक कोई डाउट कंफ्यूजन नहीं है? किसी को यहाँ तक कोई डाउट कोई कंफ्यूजन तो नहीं? बहुत सिंपल है। नेक्स्ट डेट देखते भाई, तीन का है, यहाँ पे लिख दो भाई, फिर से परचेस कितना दिख रहा है थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड। रेट देख लो भाई यहाँ पे सामने दिख रहा है, मल्टीप्लाई करके अमाउंट निकालना आसान, मल्टीप्लाई करके अमाउंट निकाल दिया। चलिए बैलेंस रिकॉर्ड करते टाइम फिर से काफ़ी इंपॉर्टेंट और सिंपल चीज़, जो बैलेंस पहले से वो पहले आप रिकॉर्ड कर लो। तो भाई वन थाउजेंड रेट था टेन वाला, कंप्लीट उतारना है, कॉपी पेस्ट वाला केस है भाई। सेकंड अपना टू थाउजेंड इलेवन का रेट ट्वेंटी टू, क्लियर है। अब जो आपने न्यू परचेज किया वो रिकॉर्ड करो, जो आपने न्यू परचेज किया है वो रिकॉर्ड कर लो। न्यू कौन से भाई थ्री थाउजेंड, न्यू है भाई थ्री थाउजेंड का, रेट है मल्टीप्लाई, कोई डाउट नहीं किसी बच्चे को। चलिए यहाँ तक की एंट्री हो गई है कंप्लीट, यहाँ तक की एंट्री हो गई है भाई कंप्लीट। चलिए अगले एंट्री पे शिफ्ट होते हैं, बट ध्यान रखना डेट मैच करते हुए चलो। दो एंट्री हो गई, तीन की हो गई, तीन के बाद ग्यारह है, बट उससे पहले इशू में हमारा आ रहा है पाँच तारीख का, तो भाई फाइव थ्री थर्टीन, तो इशू वाले टेबल में चले जाओ। कितना है ज़रा ध्यान रखना, फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड यूनिट्स, कितना है फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। तो सबसे पहले कौन सा जाएगा, ये वन थाउजेंड, सबसे भाई कंप्लीट चला जाएगा वन थाउजेंड, कितना टेन का, मल्टीप्लाई कर दो, ये तो वही सेम आएगा। सेकंड ये टू थाउजेंड गया, कितना रेट है भाई लिख दिया, ध्यान से देखना कंप्लीट। हाँ टोटल सेल कितना है भाई? 5400, सामने आपके दिख रहा है 5400। आपने कंप्लीट ये 1000 सेल कर दिया, 2000 सेल कर दिया, कितना सेल हो गया टोटल? 3000। तो बैलेंस कितना बचा, क्योंकि सेल करना है 5400, 3000 कर दिया तो 2400 ये हमारा बच रहा है बैलेंस। क्लियर? नहीं समझ में आता भाई तो बहुत सिंपल है, वैसे तो सिंपल कैलकुलेशन है, देख के पता चलेगा। 5400 में से ये 1000 निकाल दिया, 5004 में से 1000 सेल कर दिया, बैलेंस 4400 बचा, फिर ये 2000 निकाल दिया, ये 2000 निकाल दिया तो बैलेंस 2400 बचा। अब ये कहाँ से जाएगा? इस रेट वाले से जाएगा, तो मल्टीप्लाई करके अमाउंट निकाल दो, कितना है? 28,800। क्लियर? तो बैलेंस कितना बचा? 3000 में से भाई 2400 आपने सेल कर दिया, बैलेंस बचा कितना? 600 रेट है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? बस यही एक छोटा सा कंफ्यूजन करेंगे, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल लॉजिक है भाई, जो पहला है वहीं से स्टार्ट कर दो आप सेल करना। क्लियर है? चलिए ये एंट्री समझ में आ गई होगी आई होप हर एक बच्चे को। जिसको भी थोड़ा बहुत डाउट कंफ्यूजन है कोई इशू नहीं है, आगे भी समझ चलेगा, देखते रहो आप। एंट्री कंप्लीट हो जाती है तो मैंने बताया लाइन ड्रॉ कर दिया करो हमेशा। क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट डेट देखो कौन सा है, परचेज या सेल, कहाँ तक एंट्री है? प-, पाँच के, पाँच के बाद देखो इधर, ये तो 15 का, 15 से पहले यहाँ पे 11 तारीख वाली एंट्री आ जाएगी भाई, ग्यारह तीन। परचेज है कितना है? 4000 यूनिट्स, तो परचेज वाले कॉलम में 4000 और रेट कितना है? 13, मल्टीप्लाई 52,000। बैलेंस रिकॉर्ड करते टाइम सेम वही रूल है, जो बैलेंस आपके पहले, अ, आपके पास पहले से है वो कंप्लीट आप रिकॉर्ड करो। नेक्स्ट आपने जो परचेज किया वो रिकॉर्ड कर दो। क्लियर? आई थिंक इतना हर एक बच्चे को समझा होगा। चलिए आगे देखते हैं भाई, बहुत सिंपल सम है। नेक्स्ट डेट पे चलिए देखते हैं भाई कहाँ तक एंट्री, 11 की एंट्री हो गई, 15 की एंट्री नेक्स्ट आ जाएगी, 15 3 13, फिर से सेल्स से कितना है देखना, 2600, कितना है 2600। पहले ये कंप्लीट 600 सेल कर दो आप, 600 रेट है 12 का, सेल कितना करना है भाई 2600। आपने ये 600 कंप्लीट कर दिया तो बैलेंस किसमें से करोगे भाई, ये 4000 वाले में से, रेट है थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। बैलेंस कितना बचा, इजी आंसर सर 2000, क्योंकि 4 में से 2 ही सेल किया तो बैलेंस बचा 2, 13 क्लियर है? क्लियर समझ में आ रहा है? चलिए, बहुत सिंपल टॉपिक है। चलिए आगे देखेंगे टॉपिक। नेक्स्ट डेट 15 के बाद 21 का परचेज है, लास्ट आपका 31 का सेल है। तो पहले 21 का परचेज हो जाएगा। 21 3 13 का परचेज कितने का? 5000। रेट है सामने दिख रहा है, मल्टीप्लाई किया 70,000, बट कैलसी से चेक कर लेते हैं, 5000 इंटू 14 70,000। बैलेंस रिकॉर्ड करते टाइम फिर से वही रूल लगेगा जो पहले आपने परचेज किया वो रिकॉर्ड करो। 13 का रेट है भाई 26,000। नेक्स्ट आपने जो परचेज किया वो लिख दो, 5000 यूनिट्स है, 14 का रेट है, अमाउंट आया 70,000। कोई डाउट नहीं किसी को? चलिए आई थिंक डाउट नहीं होना चाहिए। लास्ट आपकी एंट्री है, टॉपिक यहाँ पे हो जाएगा आपका क्लोज। लास्ट एंट्री किसकी है? सेल्स की। कितना? 31 3 को, 31 3 13 सेल्स है तो सेल्स वाले टेबल में आ जाओ आप। कितना यूनिट है? 5000 यूनिट्स। तो पहले कौन सा जाएगा भाई? ये 2000 जाएगा। पहला तो ये 2000 कंप्लीट सेल कर दो, रेट है 13 का, मल्टीप्लाई कर दिया 26 और 26,000। क्लियर है? टोटल सेल कितना करना था? 5000। 2000 ये आपने कंप्लीट सेल किया तो बैलेंस 3000 कहाँ से जाएगा? ये सेकंड 14 के रेट वाले में। क्लियर है? 5000 में से 3000 गया तो बैलेंस कितना बचा भाई? 2000। 14 का रेट 28,000। ये आपका हो गया टॉपिक क्लोज। और एक्स्ट्रा कोई डिटेल्स नहीं पूछा था मैंने आपको बताया कि भाई कि इतना होने के बाद आपको और क्या काम करना है अगर एक बेस्ट आउट ऑफ स्कोर करना है तो। चलिए क्या काम बताया गया भाई? दो चीज़। पहले तो यहाँ पे आंसर लिख देना है भाई, therefore, therefore the value of closing stock, therefore the value of closing stock कितना यूनिट है? 2000 यूनिट्स है। कितना रेट वाला है भाई एंड कितना अमाउंट है आपका? 28। ये तो मैंने बोला था हर एक सम में इतना तो ये हमेशा कंपलसरी करना है। सेकेंड चीज, सेकेंड चीज आपको क्या बताया गया है, जो आपके रिसिप्ट का अमाउंट का टोटल है, इश्यू के अमाउंट का टोटल है, उसका टोटल करना है अपने को। चलिए रिसिप्ट के अमाउंट का टोटल 22,000 पहला, सेकंड 36,000, नेक्स्ट आ जाओ 52,000, नेक्स्ट आ जाओ 70,000, टोटल हो गया 1,80,000। तो आप लिख दो इधर पे टोटल आपका आ रहा है भाई 180। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पे चलेंगे, मीन्स इश्यू वाले के टोटल पे चलते हैं। इसका टोटल यहीं से सामने दिख रहा है, 10,000 प्लस 22,000 प्लस 28,800 प्लस 7200 प्लस 26,000 प्लस 26,000 प्लस 42,000, 1,62,000। ये आपका टोटल आया 162, ये आपका टोटल हो गया, दिख रहा है। और यहाँ पे टोटल के बाद एक लाइन क्लियर। अब जाके आपका सम कंप्लीट हो गया। तो ये चीज़ ध्यान रखना important, value of closing stock हमेशा हर एक एग्जांपल में लिख देना एंड इसका टोटल जरूर आप लोग कर देना। क्लियर है? आई थिंक क्लियर है। और किसी भी बच्चे को FIFO method के किसी भी एग्जाम्पल में, किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है भाई, तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड कर दूँ, वो पढ़ा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो भी उसके बाद क्लास आने वाली है वो डाउट मैं सॉल्व करूंगा। और मैंने बताया था जैसे टॉपिक पहले मैं क्लोज करा दूंगा, जैसे materialcost आपका कंप्लीट हो गया प्रैक्टिकल। अगर किसी बच्चे को ऐसा फील हो रहा है सर कि कोई ऐसा एग्जांपल है, चाहे जिस भी पब्लिकेशन से वो पढ़ रहे हैं, उसको कोई भी डाउट कन्फ्यूजन ऐसा क्रिएट हो रहा है सर ये वाले सम्स मुझे नहीं आ रहे, तो अपना सम एग्जाम्पल मुझे जो भी मैंने व्हाट्सअप नंबर शेयर किया था उस पर व्हाट्सअप करेगा विथ अपने नाम के साथ, ताकि मैं जब डाउट क्लास लेके आऊँ बच्चे का तो नाम के साथ मैं ऐड करा दूँ, ताकि उनको डाउट क्लास ढूंढने में भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये लेकिन कब होगा भाई, कंप्लीट टॉपिक पढ़ाने के बाद, क्योंकि मुझे लगता है कि जितने भी पॉसिबल हैं, जितने भी टाइप्स ऑफ सम है, वो मैं कंप्लीट आपके इसी क्लास में करा दूंगा। बट इन केस ऐसा कोई डाउट्स, ऐसा कोई कन्फ्यूजन लग रहा है आपको लगेगा टॉपिक क्लोज होने के बाद, तो ज़रूर ऐड कर देना भाई, व्हाट्सअप पे शेयर करोगे तो आपको उसका रिप्लाई मीन्स कंप्लीट एक वीडियो आपके लिए लेके आ जाएंगे। क्लियर है? आई थिंक क्लियर कॉन्सेप्ट होगा हर एक बच्चे का। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चे, स्पेशली TYBCOM वाले बच्चों को ज़रूर शेयर करो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे चैनल के साथ कनेक्ट हो पाएँ और उनको Cost Accounting के कंप्लीट बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।